कृष्णा मैं हम अरे शामू क्या हुआ को कुछ तो हुआ है अरे कृष्णा मेरे खयाल में जो मैं कहना चाहता था वो माखन के बारे में था पर अब मुझे याद नहीं है सोचो शामू सोचो कोशिश तो करो क्या फाइदा मुझे कुछ भी याद नहीं रहता दामू और सुदामा आते ही होंगे वह मेरे पीछे ही थे उन्हें जरूर याद होगा क्या तुम्हें शामू ने बताया मुंचल जो माखन का व्यापार करती है वापस आ गए है क्या तुम माखन के बारे में ही कुछ बात थी हाँ मुझे याद है उसकी सारी गायों को हमने पांच दिन तक खिलाया पिलाया था और उसने हमसे वादा किया था कि वो हमें माखन के पांच मटके भर के देगा अब उनका वादा निभने का समय आ गया है सुनो मुझे वो मुझे वो मु कि माया हूँ भरदस्ती नहीं हम प्यार से मांगेंगे Program करना मेरे स्वाधिष्ट मांखन रिया रखे है लो माने करने घ्म, यह, माधे के अनुसार, पाँच मांखिए मेरे स्वादिष्ट माखन ये ये हैं पांच मटके ये तो आपकी हथेली से भी छोटे हैं सब को मिलाकर भी एक मटका नहीं भरेगा अरे कृष्णा अब नालच मत करो मैंने तुम्हें मटकों का आकार तो नहीं बताया था अब जाओ मुझे बहुत काम है बेशक आपने इसी क अब कितने दयालू है धन्यवाद है अरे ये जगा तो खाली है कहां है उनके मखन के दोने मेरे मुँ में तो पानी आ रहा था वो मखन से लदी हुई गाड़ियों की खुश्पू तो कुछ और ही थी मेरे भी मुँ में पानी आ रहा है और पेट में चुह दाड़ रहे हैं मुझल माखन ऐसे ही इधर उधर नहीं रखेंगे तुम तीनों ठीक से नहीं देख रहें उपर देखो ओ अब हम इतनी उपर कैसे पहुच पाएंगे सुदामा मुझे माखन से कोई भी दूर नहीं रख सकता तयार हो जाओ ये माखन तुम्हारे लिए है ये माखन तो पहुट सा अडिस्ट है मुझल कंजूज भले ही है पर माखन सबसे उंदा बनाते हैं कर दोस्तों पतन तयार है इसे हम सब मिलकर उड़ाएंगे नहीं कृष्णा इसे हम तीनों उड़ाएंगे अरे नहीं नहीं ये पतंग बहुत बड़ी है तुम तीनों इसे संभाल नहीं पाओगे संभाल लेंगे कृष्णा इन 900 ग्राम की बाजुओं में बहुत ताकत है 900 ग्राम पर तुम्हारे बाजु तो सिर्फ 1500 ग्राम के हैं शामू बाकी देर देर सो ग्राम इधर है कृष्णा देर सो गुनाग छे बराबर 900 कोई बात नहीं कृष्णा इसे नहीं उडाने दो हम दूसरी बना लेंगे अरे पर पर वर छोड़ो कृष्णा चलो करनी देते हैं दोस्तों पीछे चलो राधा यह गलत है यह उड़ जाएंगे कुछ नहीं होगा तयार हो ना तयार है एक दो और यह तीन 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 कृष्णा कितने खुष्णा कितने खुष्णा कितने खुष्णा ना तीनो अरे यह तेज हावा कैसी अरे यह क्या यह तीनो तो गए काम से कृष्णा तुम सही थे यह समय अब इन बातों का नहीं उन्हें बचाने का है राधा कितने बाते है ah कृष्णा क שמ該 वал कितने खुष्णा काम सही प्रुष्णा यहそう खुर्णा क्प्रूणा थ्रुष्णा किक्ट्ष्णा, क्यां रिक्क्रीए कितने मेंसलने खुष्णाम प्रिश्टा ये तो हाथ ही नहीं आ रहे है इसका उपाई है मेरे पास पकड़ो मुझे तयार हो राधा पकड़ लिया मैंने भी अरे पर क्यों पकड़ा कितना मज़ा आ रहा था उड़ने में पर हम तो तुम्हें बचाने आए हैं इसे बचाना नहीं मज़ा किरकिरा करना कहते हैं ऐसा है तो तुम्हें लोग आ क्यों कर रहे थे वो तो मज़े वाला आधा क्रिष्णा क्रिष्णा इन्हें मज़े लेने दो राधा ने कही क्रिष्णा ने मानी हुआ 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 हाँ किसने किया बक्षियों के एक जुन्ने पतंग फार दी राधा उसके बाद हम शेर चीते और भालों के बीच जागरे और उनसे बचते हुए हमारी ये हालत हो गई अरे तो क्या हुआ उड़ने के मज़े लेने हो तो इतना तो बनता है क्रिश्णा तुम भी आजाओ और नहलाओ हमारी गव माताओं को मेरी और से क्रिश्णा है न तो क्रिश्णा की और से कौन है क्रिश्णा की और से तुम हो पिर मेरी और से कौन है तुम्हारी और से दामु है दामु की और से सुदामा और सुदामा की और से राधा पर राधा तो बाहर है उसकी और से तो मैं हूना अरे पर क्रिश्णा ये लधी के पानी में सागर जैसा उपान कैसा क्रिश्णा इता देखो प्रिष्णा ये सब क्यों भाग रहे हैं राधा पता करना होगा मेरे पीछे आओ काका ये सब क्या हो रहा है इंसान और जानवर सब ऐसे क्यों भाग रहे हैं विटिया जंगल में एक भयानक राक्षस आ गया है सब को मार रहा है तुम भी जान बचाओ भागो यहां से क्रिष्णा के रहते किसकी इतनी मजाल वही तो क्रिष्णा दो डालो उसे अब राधा ने कहा है तो धोना तो पड़ेगा चलो अरे यह तो चुटनकू है क्रिष्णा इस चुटनकू से कोई कैसे डर सकता है इसे देखकर तो हसी आती है इसे तो हम तीनों ही पठक देंगे नहीं नहीं दामू तुम तीनों से नहीं हो पाएगा हो जाएगा क्रिष्णा हां क्रिष्णा हम देख लेंगे इसको तुम बस देखते रहो चलो श्यामुदाभी रुको रुको सुनो तो राधा यह तीनों जरूर पिटेंगे लेकिन क्रिष्णा ये तो सोचो, अगर इन्होंने सच में दुष्ट राक्षस को मार गिराया, तो बहुत मजा आएगा। मुझे देखकर तो सब डर कर भागते हैं, तुम लोग मरने चले आए। हम मरने नहीं मारने आए हैं। ऐसा बोलकर मेरा मजा कुणाते हो। दो आओ, आयो चाचें। कृष्णा, ये तो बैमानी करने लगा। रमती, ये ठीस हो गया। लोग, करती न करती। अब तुम्हारी धुलाई और कुटाई दोन होगी। और कौन करेगा ये सब। अघर नहीं ङहीं होगी हुआ हुआ लोग हुआ लोग il देखा, भाग गया ना मुझसे डर के प्रिश्णा डरता नहीं, बल्कि तुम जैसो कुछ डराता है प्रिश्णा जैसो कुछ गया, गया उसकी माता जी बोजन पर उसका इंतजार कर रही थी क्रिष्णा तुम इतनी अच्छी बासुरी कैसे बजा लेते हो क्योंकि क्रिष्णा ने सारे सुरों को अच्छे से याद कर रखा है शामू सब कुछ सिर्फ याद रखने के बारे में नहीं होता मुझे यकीन है अगर तुम चाहो तो तुम भी संगीतकार बन सकते हो क्रिष्णा मजाग छोड़ो भले जितनी भी कोशिश कर ले हम मेंसे कोई भी इतना अच्छा संगीत नहीं बजा सकता खास करके शामू अरे वो तो मजाते बजाते ही धुन भूल जाएगा हाँ बिलकुल मैं मजाग नहीं कर रहा चलो कुछ ऐसा ढूंडते हैं जिससे तुम अपना अनोखा संगीत बना सको हम कहा जा रहे हैं शामू के लिए सही साधन ढूंडने और कहां अरे यह तुम क्या कर रहे हो कृष्णा इस बस के साथ शामू के लिए बांसूरी बना रहा हूं यह लो शामू इसमें फूख मार के देखो मुझे पता नहीं कृष्ना मैं कोशिश करूंगा है शायद बांसुरी तुम्हारे लिए नहीं है, कोई बात नहीं, हम ढूनते रहेंगे, चलो, शेहर चले क्या तुम्हें सच में लगता है, कि शामु कोई संगीत साधन बजा पाएगा? बेशक, सभी के लिए कोई न कोई संगीत जरूर है, हमें बस तुम्हारे लिए सही साधन डूनना है उधर, बर्गत के पेड की ओर कहां क्रिश्णा, मुझे वहां कुछ नहीं दिख रहा चलो, दिखाता हूँ, मुझे लगता है कि वो हमारी मदद कर सकते है बाबा, मेरा दोस्त संगीत सीखना चाहता है, क्या हम आपके साधनों का उप्योग कर सकते हैं आपको पूछने के जरूरत नहीं है, क्रिश्णा, ये लीची, एक तारा से शुरू कीची पता नहीं, मैं कोशिश करूँगा नहीं, ये भी नहीं, ये लो इसे आजमाओ हाँ, ये आसान लग रहा है इसे बस हाथ से बजाना है क्रिश्णा, आपके मित्र में ना सूर है न ताल है, हम और नहीं सुन सकते अच्छा लगा? नहीं, बिल्कुल भी नहीं क्रिश्णा, मुझे लगता है, मुझे कोशिश करना छोड़ देना चाहिए मुझसे नहीं हो पाएगा हम, अब समझाया कि मुझे क्या करना है बाबा, क्या मैं ये घंटियों वाली छड़ी रख सकता हूँ? जरूर, इसे लो शामू पांसुरी के साथ तुम अपनी घंटियां बजाओ मेरे सुर से सुर और ताल से ताल मिलाओ तो शुरू करें कोशिश कर सकता हूँ मुझे यकीन है, अब तुम कर पाओगे मुझे तुम करें मारी बंटियों मारी का अपनी प्रह करें का नचो करें क्रिश्णा, मैं मुसीबत में हो, मेरी मदद करो क्रिश्णा, अरे सुनो क्रिश्णा, शामु मुसीबत में है शामु, दामु, अब क्या हुआ, आज कौन सी नई परिशानी है बाबा ने मुझे चारों गायों का ध्यान रखने की जिम्मदारी दी थी पर अब चारों की चारों कहीं खो गई है ये शामू ना बहुत भुलकड है ओहो तुम उन्हें शायद बर्गत के पेड़ के पास भूलाए होंगे याद है पिछली बार भी हम सबने हर जगे डूंड़ा था और क्या हुआ अखिर में हमने गायों को पेड़ से बांधा पाया वैसा हुआ था क्या मुझे बिलको याद नहीं लेकिन मैंने उस पेड़ की जाच की पर वे वहां नहीं थी मुझे समझ में नहीं आ रहा कि वो चारों कहां गई होंगी क्रिश्ना तुम्हें मेरी मदद करनी होगी यह शामु ना बहुत बुलकड है तुम दोनों भी ना क्या क्या करते रहते हो चलो जाकर ढूंडते हैं क्रिश्ना रुको चलो चलो तुम पहुंचे रहे हैं विष्ना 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 विष शामू, तुमने अपनी गायों को यही छोड़ा था, देखो तो, चारो गायों के पेरों के निशान यहां है, किसी ने तुम्हारी गायों को चुरा लिया है, ओ, तो इसका मतलब, शामू गायों को भूल ले गया था, ओ, पता ने कि अच्छी बात है या बूरी, शायद यह किसी की शरारत है, रुको, यह क्या है, मुझे पता है तुम्हारी गायों के साथ क्या हुआ है, सच में शामू, तुम्हें रोज ज्यादा माखन खाना चाहिए, तुम्हारी याददाश सुधर जाएगी, पता है, क्या पता है, इसे पहचानते हो, मुझे तो सब कुछ ही दोनों जाना पहचाना और अंजाना लगता है, वैसे मैंने इसे पहले भी देखा है, राधा, बिचारे शामू को उसकी गायों लोटा दोना, राधा, क्यो, कहो, शामू, याद करो, क्या तुम कुछ करना भूल गए, लगता ह है कि राधा तुम्हें किसी बात का सबक सिखा रही है, शामू मुझे अपने पेर से दस आम देने वाला था, उसमें बाधा किया था, वो भी दस दिन पहले, तो जब तक वो अपना वाधा पूरा नहीं करेगा, तब तक उसकी गायों मेरे पास रहेंगी, ओ राधा, मुझे माफ कर दो ना, मैं आम के बारे में बिलकुल भूल गया, जब ताजी फसल आई, तब मैंने आम की गिंती शुरू भी की, पर साथ आम के बाद में यही भूल गया, कि मैं आमों को क्यों गिन रहा था, और फिर मैं खेलने लगा, राधा, बाबा को पता चलने से पहले मुझे बता दो ना, कि मेरी गाएं कहा हैं, वरना मैं मुसीबत में पढ़ जाओंगा, राधा, शामू, तुम सच में बड़े भुलकड़ो, मैंने तुम्हारी गाएं बाबा को लोटा भी दी, क्या, यानि कि चारो गाएं कभी खत्रे में ही नहीं थी, हाँ, अच्छा तो अब बत अगर तुम मुझे पकड़ सके तो, हाँ, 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 ह κृष्णा खोलो डरुवावा क्रिश्णा देखो मेरे पास्क्या है मेरे मड़कर अ stato एतनी सुबढ दू यह क्या करे ही हो क्रिश्णा मुझे उससे बात करनी है प्रिश्णा राधा आ遊 बुर्याउ जल्दी आओ कुछ बहुत ज़रूरी काम है क्या हुआ राधा तुम इतनी घबराई हुई क्यो हो गल रात मैंने एक अजीब सी रोने की आवाज सुनी मेरी आंख अचानक से खुली मैं उठकर सोचने लगी कि क्या मैंने आवाज सबने में तो नहीं सुनी और तब ही अचानक वही आवाज दोबारा आई मुझे बाहर जा क्या करूं? राधा ये एक अलू का बच्चा है हम दिल में कुछ नहीं कर सकते क्यूंकि ये रात को ये दिखते हैं इसकी मा इसे ढून रही होगी हम अज रात को इसका घून के इसे अपनी मा से मिला देंगे पर इसका घुसला हमें मिलेगा कैसे? हम मुझे सोचने दो पर आ जाते हैं इसका घॉंसला तुम्हारे घर के आसपास ही होना चाहिए ये छोटा सा चूजा बहुत दूर तक नहीं उड़ा होगा ठीक है काश तुम्हारी बात सही हो रात के सब जीवब जागने लगे हैं हमें ध्यान से सुनना होगा उल्लू भी उठने लगेंगे देखो ये चूजा भी जाग रहा है ओलेलेले मेरे छोटे से चूजे हम तुम्हारा खर डून रहे हैं तुम घबराओ नहीं ये तुम से सहमत है हो सकता है शुष्ण सुनों क्या वो इसकी मा हो सकती है जलो पता करे आओ यहां से उस तरफ उस जाड के पीछे अरे ये थोड़ी ना कोई उल्लू है शामु दामु तुम दोनों यहां क्या कर रहे हो खर्रादा शुष्ण तुम इस उल्लू को डरा दोगे वैसे तुम दोनों इस वक बाहर क्या कर रहे हो शामु यह बीज बोना चाहता था पर उसने कहा के सूरज के ढ़लने पर ही बोईंगे मुझे शायद माने ऐसा ही बोला था अब मुझे याद नहीं आ रहा है हम यह बीज मिट्टी में फूप मार कर बो रहे थे क्रिश्ण तुमने उल्लू कहा था ना इन्हें दिखाओ यह यह चोटा सा चुजा अपने घोसले से शायद गिर गया है हम इसका घून रहे हैं यह एक उल्लू की आवाज है शायद इस चुजे का परिवार हो यह एक पेड है जिस पर बहुत सारे उल्लू के गोंसले है आओ हम देखते हैं यह कूतना चाहता है मु हमें पेड पर इसका घूसला ढूनना पड़ेगा क्योंकि उल्लू नीचे नहीं आ रहे है क्या यहां है तुम्हारा घर हाँ चलो मैं तुम्हें घर ले चलती हूँ रुक जाओ राधा रुको क्रिश्ना मुझे लगता है कि घूसला पास में ही है यहां यहां देखो धन्यवाद क्रिश्ना तुम्हें इसका घर ढूनने में मेरी मदद की तुम्हें ज्यादा मदद की ज़रूरत नहीं थी पर मुझे खुशी है कि हमने मिलकर इसका घूसला ढून लिया अब इससे पहले कि घर पर सब परेशान हो जाए हमें वापस चलना चाहिए हां बच्छा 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 क्रिष्णा लगता है दामु और सुदामा के पीछे कोई राक्षस पढ़ गया है क्रिष्णा के रहते कोई राक्षस उसके दोस्तों का कुछ नहीं बिगार सकता राधा क्रिष्णा शामु तुम तुम इनके पीछे पड़े हो हां क्रिष्णा इन जूटे बैमानों के पीछे मैं ही पड़ा हूं लेकिन क्यूं शामु चलो कन्चे गहलते हैं नहीं Сोदामा तुम दोनों ही खेलो मुझे कुछ सवालों के जवाब सोचने है जादा मत सोचो शामु सर दर्ड करेगा वो तो जवाब नहीं सोचूंग तो भी करेगा तो ऐसा करो, हमारे साथ खेल लो, उसके बाद तुम्हारे सवालों के जवाब हम दे देंगे, कैसी रही? खूब रही, इसमें तो तुम्हारा ही लाब हुआ लाब तो तब होता कृष्णा जब ये मेरे सवालों का जवाब देते, पर ये तो भाग आए तो क्या करते, इसके अलावा हमारे पस कोई दूसरा चारा भी तो नहीं था, तुम्हारे अजीबों गरीब सवालों का जवाब कोई नहीं दे सकता कैसे सवाल? ये पूछता है कि अगर भगवान है तो साबिक करो, अब ये कोई कैसे साबिक करे? इसमें क्या मुश्किल है, जिस प्रकार बच्चों के माता पिता होते हैं, उसी प्रकार ब्रह्मान को पैदा करने वाले सबसे बड़े पिता हैं, जो भगवान कहलाते हैं वो नहीं होते, तो हम नहीं होते इसलिए हमारा होना ही ये साबिक करता है कि भगवान है ये तो सही है इसका जवाब तो तुमने दे दिया कृष्णा लेकिन बाकी के जवाब भी दो तो जाने आखिर में तुम्हें भी हमारी तरब भाग नहीं पड़ेगा ऐसा है तो अब कृष्णा ही शामू की सवालों के जवाब देगा क्यों क्रिश्ना राधा ने कहा है तो क्रिश्ना जवाब जरूर देगा चलो शामू, शुरू हो जाओ पूछो जो पूछना है तो बताओ शहद मीठा और नमक नमकीन क्यों होता है शामू, हर जीव, हर तत्व की अपनी एक प्रकृती होती है उसी हिसाब से शहद जिन फूलों के पराग से बनता है उनमें मिठास होती है इसलिए शहद मीठा होता है इसके विपरित समुंदर में पाए जाने वाले खनीज नमकीन होते है इसलिए नमक नमकीन होता है ये भी सही है अच्छा तो बताओ कि खाना खाने के बाद भूख क्यों खत्म हो जाती है ओफो क्या तुम्हारे सवाल खत्म हो गए शामूंग अभी तो आधे ही सवाल पूरे हुए है क्रिश्ना बताओ जब पानी सबको गीला करके सर्दी खासी जुकाम लगा देता है तो वही पानी खुद दिन रात पानी में ही रहता है तो उस पानी को सर्दी खासी जुकाम क्यों नहीं होता ये इंसान तो अद्वुत, अद्वित्य, अकल्पनिय है इससे बचने में ही भलाई है चुप क्यों हो क्रिश्ना, बोलो, जवाब दो मैं जन्म, मरन, कर्म, ज्यान, विज्यान, गनित, भुगोल और ब्रह्मान के रहसों का जवाब दे सकता हूं शामू लेकिन तुम्हारे इस सवाल का नहीं नहीं, क्रिश्ना, तुम्हें जवाब देना ही होगा नहीं दूंगा, नहीं दूंगा, नहीं दूंगा अरे, क्रिश्ना, रुको तो देखा रा न, कहा था न, शामू के सवालों का जवाब कोई नहीं दे सकता तेज और तेज भागो जो आगरी पहुचेगा उसे सब के लिए माखन के पांच मट्के लाने होंगे तुम बहुत तेज हो ग्रिश्णा रुको मेरी बकरी मेरी बेचारी बकरी अब मैं क्या करूंगा आओ पता करते हैं कि क्या हुआ क्रिश्णा पहाडों के बड़े गिद मेरी बकरी को उठा ले गए अब मेरे पास सर्फ दो बकरिया बची हैं मुझे समझ में नहीं आ रहा है कि मैं क्या करूं ये बताओ तुम्हारी बकरियां कहां चर रही थी बड़े बर्गत के पेड़ के पास यमुन्ना के बगल में अच अब रोस क्या हो बस उमीद है कि इस गिद से कभी हमारा पालाना पड़े तो बताओ क्या योजना है तुम्हारी योजना कौन सी योजना हम दोनों जानते हैं कि तुम्हारे देमाग में कुछ ना कुछ तो चल रहा है चलो चलो खेलते हैं ये लोगेन दामो पकड़ो दामू, संभर के! मैं आ रहा हो, दामू! दामू, दामू, यहाँ देखो! ओ, क्रिष्णा, तुम आ गए! अब तुम्हें बच जाओंगा! श्ष! गित तुम्हें सुन लेंगे! अच्छा-च्छा! हम अब क्या करें? यहाँ से कैसे निकले? वहाँ! वहाँ पर! तुम कुछ बक्रियों को साथ ही जाओ! जल्दी! हुरु, हुरु, आओ, इधर आओ! अब? अब अब बस देखते जाओ! क्रिश्ना! तुमने कर दिखाया! बच गए! हम बच गए! जल्दी! जल्दी करो दामू! हमें उनके वापस आने से पहले निकलना होगा! चलो! इन बक्रियों को वापस ले चलते हैं! वो छोटा लड़का इनका इंतजार कर रहा होगा! क्रिश्ना! क्या तुमने जान बुच कर मुझे उस गित से उठवाया? ताकि तुम उस लड़के की मदद कर सको! हेहे! चलो! चले दामू! तेर हो रही है!